अच्छे और मज़ेदार म्यूज हिंदी में देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में रहे बेल आइकॉन को दबा दीजिए। स्कूल ओफ ड्रामा एनेसडी शे उन्होंने एक्टिंग का कोर्स पूरा किया और फिल्मों में आ गए। एक इंटर्व्यू के दौरान राज ने बताया था कि एक्टिंग का शौक उन्हें बचपन शेही था और वे अकसर स्टेज शोज में पफॉर्म करते रहते थे। बॉल आने शे कोई शरीफ नहीं हो जाता, आज भी जब लोग सुनते हैं, तो रुमांचित कर देते हैं। फिल्मी सफर, राज बबब को बॉलिवुड में पहला ब्रेक एन स्टी शे ग्रेजिवेट होते ही मिल गया था। उनकी पहली फिल्म 1980 में सौ दिन सास के आई थी। इस फ हिट फिल्मों में बियार चोपड़ा की निकाह शामिल है। राज बबब आज भी लगातार फिल्मों में सक्रिय हैं। कॉपोरेट, बॉडिगार्ट, कर्ज, फेशन, साहब बीवी और गेंस्टर दो, बुलिट राजा, तेवर जैसी आज की फिल्मों में भी राज बबब दिया था, लेकिन किसी की एक न सुनते हुए दोनों ने साथ रहना शुरू कर दिया। राज बबब की पहली शादी नादिरा बबब शे हुई थी और उन्हें बेटे-बेटी के रूप में आर्य बबबर और जुही बबबब हुए थे। स्मिता पाटिल के देहांत के नमक हलाल फिल्म में राज बबब को पहले शशी कपूर का रोल ओफर हुआ था, लेकिन किन्ही कारणों शेवे इस फिल्म को नहीं कर पाए। उसके बाद रमेश सिप्पी की फिल्म, शक्ती, में भी राज बबबब को रोल ओफर किया था और बाद में उशे अमिताब बच चनने किया, क्योंकि डिस्ट्रीब्यूटर्स को लगा कि अमिताब की वजह शे ज्यादा बिजनेस होगा। बता दे कि राज बबब की 1993 की फिल्म अटल इरादा और 1994 की फिल्म चक्कर पे चक्कर फिल्म बनने शे पहले ही रध हो गई थी। राज बबब राजनीती में भी स सबहा चुनाव में वे फिरोजबाद शे समाजवाधी पार्टि के सांसत्ट चुने गए। 2006 में समाजवादी पार्टि शे निलंबित होने के बाद उन्होंने कॉंगरेस की सदस्यता लेली। कॉंगरेस के प्रवक्ता रहे चुके राज बबब ने 2014 लोकसभाचुनाव में